आज की वीडियो के ऊपर हम बात करने वाले हैं कि टिकटॉक पर maximum number of attempts reach try again later दोस्तों ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। अगर दोस्तों जैसे ही आप अपने टिकटॉक अकाउंट को लॉगिन करने जाती हैं और वहाँ पर दोस्तों आप फ़ोन नंबर टाइप करते हो या आप ईमेल टाइप करते हो या वहाँ पर आप यूज़र नेम टाइप करते हो, सो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए दोस्तों आज की वीडियो के ऊपर मैं आपको बताने वाला हूँ। बस इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहना और इस तरह की दोस्तों वीडियो आपको बहुत कम मिलने वाली है। सो सबसे पहले दोस्तों आपने यहाँ से बैक आना है टिकटॉक को, ठीक है। टिकटॉक पर दोस्तों आपने सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपने इसको ऊपर प्रेस करके रखना है और यहाँ पर आपको ऐप इन्फो के ऑप्शन के ऊपर चले जाना। अब जाने के बाद दोस्तों आप लोग कहोगे भाई लोग यार इससे कोई भी ऐसा तल्लक नहीं है क्लियर डाटा करने से, ये करने से, वो करने से। मैं आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि इससे आपका तल्लक हो सकता है, क्योंकि जब आप फ़ोन नंबर टाइप करते हो वो बिल्कुल सही तरीके से नहीं टाइप कर रहे हो और साथ में जो यूज़र नेम टाइप करते हो या कोई जीमेल आप ईमेल टाइप करते हो वहाँ पर दोस्तों आपको जो वो ये प्रॉब्लम इसीलिए आती है कि आप लोग उसको करेक्ट यानी कि सही आप उसको नंबर्स में टाइप नहीं कर पाते हैं, तभी आपको ये प्रॉब्लम आती है। सो सबसे पहले दोस्तों अभी आप देख पाओगे कि दोस्तों यहाँ पर डाटा यूज जब इतनी है और यहाँ पर जो जीपी के हिसाब से 1.11 जीबी मेरी यहाँ पर स्टोरेज भरी पड़ी है। सो क्लियर पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लियर कैची करना है, ठीक है। क्लियर कैची करोगे सो आपकी देख सकते हो 1.11 थी लेकिन अब 0.93 जीबी बन चुकी है। अब इसको दोस्तों यहाँ पर आप करना क्या है, तो सबसे पहले आपने क्रोम ब्राउजर के ऊपर चले जाना है। अब क्रोम ब्राउजर के ऊपर जाने के बाद दोस्तों आपने यहाँ पर आना है और यहाँ पर टिकटॉक पे आपने लिखना है टिकटॉक, ठीक है। लिखने के बाद दोस्तों आपने रिपोर्ट यहाँ पर आपने टाइप करना है। जैसे करोगे दोस्तों आपके पास यहाँ पर ये प्रॉब्लम आएगी, यानी कि पहले आपने वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे सो आपके पास ये पेज आएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको टॉपिक सेलेक्ट करना है कि आप कौन से टॉपिक पर दोस्तों यहाँ पर आप वीडियोस बनाते हैं, चेंज अकाउंट इन्फॉर्मेशन हो गया। सो यहाँ पर आपने वो कैटेगरी यहाँ पर आपने टॉपिक सेलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों मैं यहाँ पर जब अकाउंट बैन सस्पेंशन है, यहाँ पर रिपोर्ट फीचर रिक्वेस्ट, सो यहाँ पर दोस्तों आपने ये वाली सिलेक्ट करनी है, ठीक है। उसके बाद कैटेगरी पे आ जाएंगे, ठीक है। कैटेगरी हमारी जो रिपोर्ट फीडबैक, ठीक है, फीडबैक पे आपने क्लिक करना है। ईमेल दोस्तों आपने दे देनी है जो आप अपने टिकटॉक में यूज़ कर रहे हो, अगर नहीं भी कर रहे हो अपने फ़ोन की दे देनी है, ठीक है। उसके बाद यूज़र नेम ऑप्टिकल, ठीक है, यहाँ पर ऑप्शनल है, ठीक है, लिखें या ना लिखें, लेकिन लिखना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए कि टिकटॉक को पता चलेगा कि वाकई ये उस बंदे का है, ठीक है। आपने यहाँ पर लिख देना, ठीक है, इस तरीके से। अब जैसे मैं लिखूंगा यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर मान लो दोस्तों मैंने कोई भी यहाँ पर लिख दिया, लेकिन आपने अपना यूज़र नेम लिखना है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर इसको अच्छे तरीके से जो है टाइप कर देता हूँ। एडिशनल डिटेल्स, अब डिटेल्स वो देनी है जो हमें इससे प्रॉब्लम सॉल्व होगी। आपने इस पर क्लिक करना और इस पर पेस्ट कर देना, ठीक है, इस तरीके से। अभी दोस्तों यहाँ पर अपील लिख दिया टिकटॉक टीम, यहाँ पर दोस्तों हमें जो वो Maximum number of attempts reach try again later problem, ठीक है। अब आपको इसको कैसे सॉल्व करना है मैं आपको बताता हूं। अच्छा, यहां से मैं न्यू टैब के ऊपर क्लिक करूंगा। अब यहां पर क्रोम ब्राउजर में आपने आना, यहाँ पर इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना, आपने यहाँ से ये पिक्चर यानी कि इसका आपने स्क्रीनशॉट ले लेना। अब जैसे मैं गूगल लेंस के ऊपर आया, जैसे क्रोम ब्राउजर के ऊपर आया, साइड पर कैमरे पे क्लिक किया, इस पिक्चर का स्क्रीनशॉट लेने के बाद ऐसे ही आपने ऐड कर लेने, ठीक है। इस पर प्रेस करके रखना आपने इसको, इस तरीके से आपने इसको कॉपी कर लेना, ये कॉपी हो जाएगा, किसी एप्लीकेशन का आपको यूज़ नहीं करना, ठीक है। अब आपने आ जाना है उसी पेज के ऊपर, ठीक है। यहाँ से मैं इसको क्लिक करूंगा और यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपने ऑप्शनल है, ये भी आपने अच्छा, जो प्रॉब्लम आपको आ रही है स्क्रीनशॉट उसका लो। उसके बाद दोस्तों आप फाइल्स पे आओ, आपने यहाँ से अपनी इमेज जो है वो यहाँ पर कर देनी है पेस्ट, यानी कि अपलोड कर देनी है। उसके बाद टिक लगाना है आपको पहले पे और दूसरे पे, ठीक है। लगाने के बाद दोस्तों आपको सबमिट पे क्लिक, अब जैसे आप सबमिट पे क्लिक करोगे उसके बाद आपके पास ये पेज आएगा। वो कह रहे हैं कि बिल्कुल आपको इसको सीधा करना है, ठीक है, इस तरीके से, यानी कि मैच करना है कि और मैच ही रहे, ठीक है, ये इस तरीके से, ठीक है। तो ये मैच हो चुका है। अब यहाँ पर हमारा टिक हो चुका है, वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है, रिक्वेस्ट सबमिट हो चुकी है, thanks for contacting TikTok, ठीक है। इसको करने के बाद बैक आ जाओ और आपने 24 घंटे आपने वेट करना है। टिकटॉक बहुत जल्द आपको रिप्लाई देती है, एक घंटे में भी, 40 मिनट में भी, 2 घंटों में भी, लेकिन मैक्सिमम जो टाइम होता है वह 24 घंटे होते हैं। वेट कर लो, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।